उधारण 15 किसी समांतर शेणी के प्रथम 14 पदों का योग 1050 है तथा इसका प्रथम पद 10 है तो 20 पद ज्याद कीजिए हल यहां प्रथम पद A बराबर 10 N बराबर 14 और प्रथम 14 पदों का योग है हमारे पास दियावा है 1050 हम जानते हैं S N बराबर N बटा 2 बड़े कोश्टक में 2 A धन छोटे कोश्टक में N रेन 1 गुणा D प्रथम 14 पदों का योग हमारे पास 1050 है 1050 बराबर N का मान हमारे पास 14 बटा 2 2 A का मान 10 10 को हम कोश्टक में रख देंगे धन 2 गुणा 10 धन N का मान 14 रेन 1 D का मान हमारे हमें पता हमें ग्यात नहीं है तो D की स्थान पर D लिखेंगे और उसके बाद हम 1050 बराबर 14 बटा दो जो है वो साथ हो जाएंगा और कोश्टक में 20 धन 13 14 रिणे 13 D कोश्टक बन या 1050 बराबर जब कोश्टक खोलेंगे तो 7 गुणित 20 140 धन 7 को 13 D से गुणा किया रहेंगे तो A can 90 D या 90 D बराबर 1050 रिण इसका पक्षांतर करेंगे 140 का तो रिण 140 उसी तरह से 90 D बराबर 1050 में 140 को घटाएंगे एक 1050 में 140 को घटाने पर हमें प्राप्त होंगा 910 या D का मान 910 बटा 90 या D बराबर 10 इसलिए यहाँ पे जो 20 वा पत जो है A 20 बराबर हो जाएंगा हमारे पास A प्लस A धन N रिण 1 गुणा D होता है जहाँ पे A हमारा 10 है धन N हमारा 20 रिण 1 और D का मान हमारे पास 10 है तो इस तरह से हमने ग्याद किया कि 10 धन 19 गुणा 10 बराबर 190 बराबर 200 तो इसलिए इसलिए बीश्वा पद बीश्वा पद हमारा 200 है तो यहाँ बीश्वा पद जो है हमारा 200 प्राप्त होता है